चैनल को सब्सक्राइब करके घंटा का बटन दबा दीजिए और वीडियो शेयर जरूर करना। धन्यवाद।
नमस्कार दोस्तों, आज का वीडियो बहुत स्पेशल होने वाला है। आपसे रिक्वेस्ट है इस वीडियो को पूरा सुनिए, समझिए, ताकि कभी भी आपके साथ ऐसा हो तो आपके पैसे का नुकसान ना हो और आप सही निर्णय ले पाएं। देखिए, बहुत सारे सवाल मेरे चैनल पे इससे संबंधित आ चुके हैं जो आज जानकारी मैं देने जा रहा हूं। मुझे लगा एक वीडियो बनाएं ताकि आप सभी लोगों को इसकी जानकारी हो पाए और कभी भी LIC में आपके साथ ऐसी घटना घटती है तो उसमें आप सही निर्णय लेंगे, आपका सही डिसीजन आपके पैसे की सेविंग करेगा, नहीं तो आपको नुकसान हो जाएगा। तो इसको पूरा सुनिए, समझिए। और जो सवाल मेरे चैनल पे आए हैं, पहले मैं एक, एक दो पढ़ के आपको सुना देता हूँ। रिसेंटली जो सवाल आए थे, वैसे सवाल बहुत सारे आ चुके हैं, लेकिन इसको पहले सुन लीजिए, उसके बाद आपको कुछ इसके बारे में जानकारी मैं दूंगा जो मेरा एक्सपीरियंस है उसके बेस पे, ताकि आप सही डिसीजन ले पाएँ। देखिए, अभी जो रिसेंटली मेरे चैनल पे कमेंट आया था, सवाल आया था, मेरे पिताजी ने 16 साल की पॉलिसी खरीदी थी लेकिन 7 साल ही चला पाए हैं और टाइम पूरा हो गया है, क्या पूरा पैसा मिल सकता है? इस तरह के बहुत सारे सवाल हैं। जैसे मेरे चैनल पे ऐसे भी सवाल हैं कि मैंने जो है 2 साल कंप्लीट प्रीमियम जमा कर दिया है, अब मैं अगर उसे निकालूं तो क्या मुझे पूरा पैसा मिल जाएगा? या ऐसे भी सवाल आए हैं कि मैंने सिर्फ 1 साल जमा किया था पैसा और अब नहीं जमा कर पा रहा हूं, 2-3 साल से बंद है पॉलिसी, तो क्या मैं उस पैसे को निकाल सकता हूं, थोड़ा बहुत मिलेगा या नहीं मिलेगा? ऐसे बहुत सारे सवाल आए हैं। तो इस पर जिनको भी डाउट हो इसको पूरा सुनिए, बहुत ही क्लियर कट मत बताने जा रहा हूं, हर एक पॉइंट को डिस्कस करने जा रहा हूं ताकि आपको ऐसी कोई असुविधा ना हो। सबसे पहले मैं बता दूं, 2014 के बाद से नियम आया था LIC का कि अगर आप 2 साल कंप्लीट प्रीमियम जमा कर दिए हैं तो उसे आप कभी भी सरेंडर कर सकते हैं। लेकिन सरेंडर पे ध्यान रखिएगा, 25 से 30% पैसा कट के मिलता है, लेकिन 2 साल कंप्लीट प्रीमियम अगर जमा हो चुका है तो आप सरेंडर कर सकते हैं। अब बात आती है कि पैसा कितना मिलेगा, तो जितना आपने प्रीमियम दिया है उससे 25-30% कट जाएगा और उसमें जो बोनस बनेगा वो जोड़ के आपको मिल जाएगा। बोनस जो बनता है वो आपको LIC ऑफिस में जाकर के पता करना पड़ेगा कि सरेंडर वैल्यू कितना है। जिस समय आपको सरेंडर करना है उस समय आप LIC ऑफिस में जाके पूछ सकते हैं कि अगर हम सरेंडर करेंगे तो इसमें हमें कितना मिलेगा, तो उससे कैलकुलेशन आपको पता चल जाएगा कि आपने जमा कितना किया था, अभी कितना मिलने वाला है। पहला सिचुएशन ये हो गया। दूसरा, जिन्होंने कमेंट किया था कि हमारे पिताजी ने 7 साल तक पॉलिसी चलाया है, देखिए 16 साल की पॉलिसी थी, 7 साल तक पॉलिसी चल चुकी है और 16 साल कंप्लीट भी हो चुका है, तो उसमें जितना बोनस 7 साल की पॉलिसी में, यानी 7 साल का जो प्रीमियम जमा हुआ है उसमें जितना बोनस बना होगा वो टोटल मिलेगा। बिल्कुल आप अपने अकाउंट अपडेट कराइए वहां जाके LIC ऑफिस में, मैच्योरिटी आपके अकाउंट में आ जाएगी, जितना बोनस बनेगा। आप उसमें ये मत सोचिएगा कि 16 साल के लिए पॉलिसी थी तो पूरा मैच्योरिटी 16 साल का मिलेगा। चूंकि 7 साल आपने जितना पैसा जमा किया है तो सिर्फ 7 साल पर जितना बोनस बनेगा वो टोटल मिल जाएगा, उसमें कोई कटौती नहीं होगी चूंकि मैच्योरिटी हो चुका है।
तीसरा सिचुएशन, मान लीजिए आपने एक साल सिर्फ जमा किया प्रीमियम और 2014 के बाद आपने पॉलिसी लिया था, तो कंडीशन है दो साल कंप्लीट होना चाहिए। तो अगर आप एक साल जमा करके छोड़ चुके हैं तो पांच साल के अंदर कभी भी आप उसे लेट फीस दे के शुरू करा सकते हैं, ये नियम है। लेकिन अगर आप सरेंडर करना चाहते हैं तो उसमें कुछ नहीं मिलेगा जब तक आप दो साल कंप्लीट जमा नहीं कर देंगे। और किसी ने दो साल कंप्लीट जमा कर दिया है, वो चाहे दो साल बाद सरेंडर कर दे, पांच साल बाद कर दे, चाहे जब उसकी मेच्योरिटी होनी तब कर दे, जितना ही ज्यादा समय उसमें पैसा पड़ा रहेगा LIC में, उसमें जो बोनस है हर साल जुड़ता रहेगा, तो कुछ न कुछ बढ़ के ही मिलेगा। लेकिन सरेंडर कभी भी आप करते हैं तो सरेंडर वैल्यू कटने की वजह से आपका नुकसान होता है, इसका ध्यान रखिएगा। एक सिचुएशन इसमें मैं और बता दूं, बहुत सारे लोगों को अचानक इमरजेंसी पड़ती है, जरूरत पड़ता है, पैसा लोग विड्रॉ करते हैं सरेंडर करके, तो उस समय आप ये भी कर सकते हैं, अगर आपका दो, दो साल कंप्लीट प्रीमियम जमा हुआ है तो आप उस पर लोन भी उठा सकते हैं। लोन उठाएंगे तो जितना आपका प्रीमियम जमा होता है उसका जो है पचहत्तर परसेंट से नब्बे परसेंट तक आपको लोन मिल जाता है। तो आप चाहें तो उस पर लोन ले लें और अपना काम चला लें, और जब आपके पास पैसे की व्यवस्था हो जाए, आपका जो किस्त है वो कंटिन्यू जमा करते रहिए। लोन का पैसा आप कभी भी जमा कर सकते हैं, वो आपको जो है इस समय साढ़े दस परसेंट LIC में इंटरेस्ट रेट है इसका, पहले साढ़े नौ परसेंट था। और जो है वैसे बाहर कहीं भी आप लेते हैं तो कहीं हमने सुना है पाँच रुपए का सैकड़ा मिलता है पैसा, तीन रुपए का सैकड़ा मिलता है। अगर पाँच रुपए सैकड़ा हुआ तो साठ परसेंट ब्याज जाता है पूरे साल का, और LIC कितना ले रहा है साढ़े दस परसेंट। तो आप कम ब्याज पे उस पैसे को उठा लीजिए, आपका अपना पैसा है, जब आपको व्यवस्था हो जाए साल दो साल में उसको इकट्ठा जमा कर देना, बाकी किस्त जमा करते रहिए, आपकी LIC सेफ रहेगी, सुरक्षित रहेगी। इन्फॉर्मेशन कैसा लगा कमेंट करके बता सकते हैं। चैनल पे है नए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। किसी और टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए तो कमेंट करिएगा, उस पर वीडियो जरूर बनाऊंगा। आज के फिलहाल इतना ही, थैंक यू सो मच.